Hello everyone, this is Amayraa. I'm a tarot card reader, Vastu expert, healer and a numerologist. और आज हम करेंगे आपकी टैरो रीडिंग और आज आपको बताएंगे कि क्या फ़रवरी का महीना, जो कि लव मंथ भी बोला जाता है, उस महीने में वैलेंटाइंस डे पे आपको भी आपका Soulmate मिल जाएगा कि नहीं। अगर अभी नहीं तो कब मिलेगा, है ना, कब आपकी लाइफ में वो आएगा, और अगर आ रहा है तो वो कैसा होगा, है ना। बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल रहता है कि मैम मेरा Soulmate कब आएगा, कैसा दिखता है, कैसी फैमिली होगी अगर उसके साथ शादी तक की बातचीत जाएगी। तो आज जो है हम सभी zodiacs के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगी Aries के बारे में, है ना। Aries वालों के लिए जानेंगे कि क्या आपको फ़रवरी के मंथ में आपका Soulmate मिलेगा। तो आपके लिए जो कार्ड आया है वो है मेडिटेशन ब्रिंग आंसर्स। तो अगर आप सबसे पहले हाँ या ना मुझसे पूछना चाहते हो तो जी हाँ, बिल्कुल आपको जो है आपका Soulmate फ़रवरी के मंथ में ज़रूर मिल जाएगा, जो लोग स्पेसिफिकली सिंगल हैं। दूसरा मैसेज मुझे ये आ रहा है कि ऑलरेडी मुझे लगता है कि आपकी लाइफ में कोई है जिसको आप बहुत ज़्यादा पसंद करते हो और आप चाहते हो कि वही इंसान जो है आपकी लाइफ में आ जाए। तो यहाँ पर एंजल्स एक तो आपको ये चीज़ बोल रहे हैं कि आप अपने अंदर खुद बहुत अच्छे से जानते हो कि वो आपकी लाइफ में आएगा कि नहीं आएगा, वो आपसे प्यार करता है कि नहीं करता है। और अगर क्लैरिटी नहीं है तो खुद के साथ थोड़ा सा समय बिताना अगर आप शुरू करेंगे, यानी कि अगर आप मेडिटेशन शुरू कर देंगे तो आपको खुद जो है आंसर बहुत क्लियरली मिल जाएगा कि हाँ ये इंसान आपकी लाइफ में आने वाला है कि नहीं आने वाला है। लेकिन सिंगल्स जो है हमारे वो खुश हो जाइए क्योंकि आपकी लाइफ में कोई ना कोई तो नया फ़रवरी के मंथ में ज़रूर आने वाला है। यहाँ पर दूसरा मैसेज जो मुझे आ रहा है, जो लोग अभी तो सिंगल हैं लेकिन पास्ट लाइफ में कोई ना कोई तो रिलेशनशिप रहा था, आपके लिए कार्ड आया है रिट्रीट का, यानी कि पास्ट लाइफ से, यानी कि कोई पुराना रिश्ता भी जो है वो वापस से जिंदा हो सकता है फ़रवरी के मंथ में, यानी कि रीयूनियन इज पॉसिबल. जिनके साथ आपकी बातचीत बंद हो गई थी वो आपकी लाइफ में फ़रवरी में जो है वापस से आ सकते हैं। तो this is very surprising also but it is nice. लेकिन आपको सोचना है, यहाँ पे आपको डिसाइड करना है कि क्या आप उनको दूसरा ये सेकेंड चांस देना चाहते हो या नहीं देना चाहते, क्योंकि सोच समझ के डिसीजन लीजिएगा, क्योंकि जो रिश्ता एक बार ख़त्म हो चुका है उसको दोबारा से शुरू करना उतना अच्छा होगा कि नहीं होगा ये कहना थोड़ा मुश्किल है। आगे बढ़ते हैं। दूसरा मुझे जो एक बहुत ही क्लियर मैसेज लग रहा है, आपका Soulmate आएगा कहाँ से। ज़्यादातर लोगों के लिए जो यहाँ पे जवाब आ रहा है वो है फाइनेंसेस एंड करियर, यानी कि जहाँ कहीं आप जॉब करते हैं या किसी बिजनेस में हैं, काफ़ी लोग एंटरप्रेन्योर हैं और लेकिन अपनी बिजनेस मीटिंग्स तो ज़रूर करते हैं, तो आप अपने वर्क प्लेस पे जो है किसी से मिलेंगे जो आपकी लाइफ में खुशियाँ लेकर के आएगा। अब ये जानते हैं कि वो आखिर होगा कैसा, है ना, दिखने में कैसा होगा या फैमिली बैकग्राउंड उसका कैसा होगा।
तो आपके लिए जो यहाँ पे कार्ड्स आए हैं उसके हिसाब से मैं बात करूँ, बहुत ही मेहनती होगा, ओवर थिंकर भी होगा। मतलब एक तो होता है कि इंटेलिजेंस ठीक है, लेकिन काफ़ी लोग बहुत सारी चीज़ों को you know बहुत ज़्यादा ही सोचते हैं, तो बहुत ओवर थिंकर होगा, वेरी हार्ड वर्किंग, जल्दी से हार मानने वाले में से नहीं होगा। आप इसको जेंडर स्पेसिफिक ना लें, you know अगर मैं बोल रही हूँ कि होगा तो आपके लिए अगर कोई लड़का इस हमारी वीडियो को देख रहा है तो मैं आपके यहाँ पे पार्टनर की बात करूँ तो आप मान सकते हैं कि जो लड़की आपकी लाइफ में आने वाली है वो बहुत ही ज़्यादा जो है ओवर थिंकिंग करती होगी, बहुत ही ज़्यादा अपने आप को डिफेंड करना बहुत अच्छे से जानती होगी, जल्दी से हार नहीं मानती होगी लाइफ में, है ना। लेकिन अच्छी चीज़ क्या है कि आपको जो है बहुत खुश रखेंगे वो, जैसा इमोशनली जो है बहुत ज़्यादा फुलफिलमेंट में जो है आपके लिए दिखाई दे रही है। तो जो भी जो Soulmate आपका फ़रवरी के मंथ में आपकी लाइफ में आएगा वो आपको इमोशनली बहुत ही खुश रखेगा, you will feel very happy. और यहाँ पे दो जो है कार्ड यहाँ पे इंडिकेट करते हैं, रिट्रीट का एंड सिक्स ऑफ कप्स का, कि एक तो हंड्रेड परसेंट पास्ट लाइफ से कोई ना कोई वापस आ रहा है, तो जो लोग इस बात को रिलेट कर सकते हैं फ़रवरी के मंथ में एक रीयूनियन इज टेकिंग प्लेस। और हो सकता है कि किसी के साथ अभी रिश्ता जो है बस शुरू ही हुआ था, लेकिन उसके अंदर कहीं ना कहीं कुछ पॉज आ गया, ब्रेकअप हो गया, तो उसके लिए भी एक मैसेज है यहाँ पे कि मुझे लगता है कि आपकी बातचीत जो है दोबारा से फ़रवरी मंथ में शुरू हो जाएगी। स्टार का कार्ड है, यानी कि जैसा आप चाहते थे भगवान बिल्कुल वैसा ही Soulmate आपकी लाइफ में भेजने वाला है। भगवान ने कहीं ना कहीं बोल दिया है तथास्तु, यानी कि आपकी जो विश है वो ग्रांट की जाती है यहाँ पे विद दी स्टार कार्ड। बहुत ही इमोशनली बैलेंस होंगे दोनों के दोनों आप लोग एक दूसरे के साथ में, कंपैटिबिलिटी बहुत ही अच्छी होने वाली है और काफ़ी ज़्यादा अच्छी फैमिली से भी, बैकग्राउंड से भी बिलोंग करते होंगे, बहुत ही स्टेबल फैमिली होगी उनकी। और अगर हम बात करें कि आप जो है किस तरीके से, मतलब विद टाइम अगर आपको रिलेशनशिप भी आगे लेकर के जाना है तो कैसे बना करके रखा जा सकता है, तो यहाँ पे स्टार का कार्ड बहुत क्लियर मैसेज दे रहा है कि इमोशनल बैलेंसिंग बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड है। अगर थोड़ा सा भी इम्बैलेंसिंग होगा तो ये बहुत लाइफ लॉन्ग हो सकता है ये रिलेशनशिप आपका जो है ना भी चले, तो इस बात का आपने खासकर ध्यान रखना है। तो Aries, congratulation, somebody new is coming into your life. So I hope आपको ये रीडिंग पसंद आई होगी। Soulmate आपकी ज़िंदगी में आ ही रहे हैं। अगर आप हमसे और भी ज़्यादा गाइडेंस लेना चाहते हैं, कंसल्ट करना चाहते हैं, तो नीचे दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। Thank you.
अभी सब्सक्राइब करें sadhna astro, आपके सुख दुख का साथी।